Hello students, welcome back. कैसे हो आप सब? JEE mains में पूछा हुआ trigonometry का बहुत ही इजी और प्यारा सा क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं आज। देखिए क्वेश्चन आपका कंप्लीट यहाँ पे है। क्वेश्चन देखिए 8 april shift 2 2024, यानी कि JEE mains का इसी साल का क्वेश्चन है। ओके, चैप्टर का नाम trigonometry. ओके, क्वेश्चन को रीड कीजिए। If the value of this is this, where A B C are natural numbers, GCD of A B equal to 1, और आपको A plus B plus C का वैल्यू निकालना है, यानी कि इन शॉर्ट आपको ए बी सी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। ओके, मतलब आपको इस एक्सप्रेशन को, ये जो दे रखा है, इसको सिंप्लीफाई करके इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। ओके, हमारा आंसर आ जाएगा। और साथ ही साथ एक कंडीशन दे रखा है कि GCD of A B equal to 1। आप ये चीज समझिए कि जीसीडी एक्चुअली में होता क्या है, इसको पूरा हम लोग अगर फुल फॉर्म बोले, ये लिखा हुआ है ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर, ठीक है ना, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। ओके, तो greatest common divisor of A B equal to 1, यानी कि ए और बी का जो कॉमन डिवाइजर है वो कितना होना चाहिए, मैक्सिमम 1 होना चाहिए। दूसरे तरीके से आप ऐसे समझ सकते हो, ये जो लिखा हुआ है दूसरे फॉर्म में आप बोल सकते हो, तो H C F of A B equal to कितना बोल रहा है, 1। ये ज़्यादा बेटर है समझना, यानी कि इन दोनों का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। ओके, तो पहले हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद इसको भी देखेंगे क्या कंडीशन अप्लाई होगा, देख लेंगे। ओके, बट आपको सबसे पहले इतने को सिंप्लीफाई कर कर इस फॉर्म में लाना है। ओके, तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को लिखते हैं यहाँ पे। देखो 3 cos 36 degree plus 5 and then sine 18 degree divided by 5 and then cos 36 degree minus 3 and then sine 18 degree, right. ठीक है, ये क्वेश्चन या तो इजी हो सकता है या क्वेश्चन लेंदी हो सकता है। जिस स्टूडेंट का जो पेपर इस शिफ्ट में होगा, कुछ के लिए तो क्वेश्चन बहुत ही इजी होगा, कुछ के लिए क्वेश्चन लेंदी होगा। ये क्वेश्चन टफ हो ही नहीं सकता, या तो इजी होगा या लेंदी होगा। अब इजी कब होगा? इजी तब होगा जब स्टूडेंट को या फिर किसी को भी साइन 18 का वैल्यू पता होगा, okay, and then cos 36 का वैल्यू पता होगा। अगर साइन 18 का भी पता होगा ना तो कॉस 36 निकालना टफ नहीं है, बट कम से कम एक का पता होना जरूरी है। और अगर नहीं पता है तो इसी को आपको निकालना पड़ेगा और आपको टाइम लगेगा, तो क्वेश्चन हो जाएगा लेंदी। ओके, तो साइन 18 का वैल्यू होता है root five minus one divided by कितना होता है 4, और कॉस 36 का वैल्यू होता है root five plus one divided by कितना होता है 4। ये दो वैल्यू आपको याद रखना था, ये वैल्यू डायरेक्ट यहाँ पे पुट करना है, आपका आंसर आ जाएगा। देखो कैसे, 3 टाइम्स कॉस 36 कितना लिखा हुआ है, तो root five plus one divided by four plus five यहाँ पे लिखेंगे, और यहाँ पे लिखा हुआ है root five minus one divided by four, ये फाइव है, ओके, डिवाइडेड बाई यहाँ पे लिखा हुआ है 5 और कॉस 36 यानी कि root five plus one divided by four minus three sine eighteen root five minus five minus one divided by four. Okay, थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ, 4 एलसीएम लेके डायरेक्ट में मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। ऊपर में, ऊपर में लिखा हुआ है 3 टाइम्स रूट फाइव प्लस वन और plus five plus five into root five minus one divided by direct कितना हो जाएगा, न्यूमरेटर में भी फोर एलसीएम, डिनोमिनेटर में भी फोर एलसीएम, फोर फोर गायब हो जाएगा, बाकी जो बचा उसको लिख दिया कितना five times into root five plus one और यहाँ पे आ जाएगा आपके पास minus three minus three into root five minus one, यही बचेगा। ओके, थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लूँ तो कितना लगा थ्री रूट फाइव, ये लिखा हुआ है three root five plus three plus कितना five root five minus five divided by ये हो जाएगा five and then root five plus five minus three root five and then plus कितना हो जाएगा थ्री, ठीक है ना, which is equal to five root five plus three root five कितना हो जाएगा eight root five and then sorry minus हो जाएगा मेरे पास two, okay three minus five minus two divided by ये कितना हो जाएगा, तो uh, इसको पहले लिख लो क्या फाइव प्लस थ्री कितना हो जाएगा एट एंड प्लस कितना हो जाएगा टू रूट फाइव। अच्छा ऊपर में भी टू कॉमन नीचे भी टू कॉमन, ऊपर बचेगा कितना four root five minus one, two हमने कॉमन ले लेना है, ठीक है, नीचे भी आपका टू कॉमन ले लेना है तो कितना बचेगा फोर प्लस रूट फाइव। जो कैंसिल आउट होता है ना, कैंसिल आउट आप करते चलिए, सिंप्लीफिकेशन आपका इजी होना चाहिए ताकि ज़्यादा लेंदी ना हो, ज़्यादा कैलकुलेशन ना करना पड़े। ओके, अब ये दिख रहा है, ओके आपको नीचे में क्या दिख रहा है, यहाँ पे सी कुछ ऐसा दिख रहा है, मतलब इन शॉर्ट इसको रैशनलाइज कर लेना है फटाफट, ठीक है ना। तो ये लिखा हुआ है कितना four root five minus one divided by four plus root five, four plus कितना लिखा हुआ है रूट फाइव। अब इसको कर लेना तो फोर माइनस कितना root five divided by four minus कितना रूट फाइव। ओके मल्टीप्लाई कर लीजिए फटाफट, four root five into four कितना हो जाएगा सिक्सटीन रूट फाइव और ये minus four root five into root five कितना हो जाएगा आपके पास हो जाएगा ट्वेंटी और ये हो जाएगा माइनस फोर और ये हो जाएगा प्लस कितना रूट फाइव डिवाइडेड बाई नीचे a plus b into a minus b लगाएंगे तो फोर स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा रूट फाइव स्क्वायर, राइट। तो आप देखो कितना हो गया, ये हो गया आपके पास सेवनटीन, ये हो गया रूट फाइव और ये हो जाएगा minus twenty four divided by कितना सिक्सटीन माइनस फाइव हो जाएगा। Okay, which is equal to seventeen root five minus twenty four divided by कितना इलेवन, बात बन गया। और ये जो एक्सप्रेशन गिवन है किसके इक्वल गिवन है, तो a root five minus b upon c, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन अलग हो गया। ओके यहीं पे लिख दो क्या, a root five minus b divided by c, ठीक है ना। तो यहाँ से आप पकड़िए ए का वैल्यू कितना हो गया, कंपेयर कर लेंगे डायरेक्ट, ए का वैल्यू कितना हो गया सेवनटीन, ओके बी का वैल्यू कितना हो गया ट्वेंटी फोर और सी का वैल्यू कितना हो गया आपके पास इलेवन हो गया। अब यहाँ पे एक कंडीशन दे रखा था, क्या दे रखा था, जीसीडी ऑफ ए बी यानी कि H C F of A B equal to one. अच्छा ए और बी का वैल्यू तो देखो यहाँ पे ए कितना है सेवनटीन, बी कितना है ट्वेंटी फोर, इन दोनों का जो एच सी एफ है मैं यहाँ पे आपको लिखना चाहूँ H C F of seventeen and twenty four, क्योंकि ए भी दे रखा है और ए बी का वैल्यू मैंने निकाल लिया है, इसका वन ही तो है। ओके मतलब ए बी सी ये करेक्ट है और नेचुरल नंबर भी है, बस आपको इन सबको प्लस कर लेना है सेवनटीन ट्वेंटी फोर, हमें निकालना था A plus B plus C, तो which is equal to seventeen plus twenty four plus eleven, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये दो यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे आई थिंक 52, यही हमारा आंसर आ जाएगा। आई होप यही होगा, बिल्कुल 52 कोई ऑप्शन में तो होना ही चाहिए, 52 यानी कि हमारा आंसर आ गया। तो देखो ये अगर याद है ना तो क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा, अगर यह वैल्यू याद नहीं है तो आपको इसको निकालना पड़ेगा, तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे आपको एक चीज़ नोट कर लेना है कि जितने भी trigonometry का जो रेशियोज का जो वैल्यू है, साइन 60 जैसे याद होता है ना, साइन 60, साइन 30, साइन 0, तो इसी तरह से आपको sine 15, sine 75, sine 18, cos 18, इन सब का वैल्यू भी आपको याद रखना पड़ेगा ताकि क्वेश्चन को आप जल्द सॉल्व कर पाओ। Thank you.